साल 2016 में नवंबर के महीने में नरेंद्र मोदी सरकार ने नोटबंदी को लागू किया। इस दौरान 500 और हजार रुपए के नोटों को चलन से बाहर कर दिया गया, जिसके बाद से एकदम से देश में नकद की कमी हो गई। नोटबंदी से फायदे और नुकसान क्या क्या हुए, ये एक अलग मुद्दा है, लेकिन इस नोटबंदी से एक फायदा ये हुआ कि कैशलेस ट्रांजैक्शन में एकदम से उछाल आ गया। नोटबंदी के बाद से कैशलेस ट्रांजैक्शन में जो बूम आया वो अभी तक बरकरार है। सब्जी वाले ठेले से लेकर देश में बड़े शोरूम तक कैशलेस ट्रांजैक्शन को बढ़ावा मिला। इससे देश में नकदी संकट भी दूर हो चुका है। आज के वक्त में आप और हम कैशलेस ट्रांजैक्शन करते ही होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि कैशलेस ट्रांजैक्शन में किस टेक्निक का इस्तेमाल किया गया है? आखिर ऐसी कौन सी तकनीक है जिसकी मदद से हम और आप चंद सेकंड में पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं? आइए जानते हैं इस तकनीक के बारे में। दोस्तों, कैशलेस लेन देन का मतलब ऐसे सौदों से होता है जहां पर किसी वस्तु या सेवा को खरीदने के लिए भुगतान कैश के रूप में नहीं करना होता। चेक और ड्राफ्ट भी कैशलेस लेन देनों के उदाहरण हैं, लेकिन हम ऑनलाइन तरीकों की बात करेंगे। ऑनलाइन तरीकों में mobile banking, internet banking, debit और credit card swipe, mobile wallet जैसे कि पेटीएम, फोन पे जैसे तरीके शामिल हैं। दोस्तों, ज्यादातर लोग कैशलेस ट्रांजैक्शन में डेबिट और क्रेडिट कार्ड को पीओएस मशीन से स्वाइप कर भुगतान करना पसंद करते हैं। इस प्रक्रिया में आप किसी दुकान पर अपने डेबिट या क्रेडिट कार्ड से स्वाइप मशीन से भुगतान करेंगे तो आप इसमें अपने कार्ड को स्वाइप करते हैं, मशीन में अपना पिन डालते हैं और इसके बाद भुगतान हो जाता है। यहाँ पूरी प्रक्रिया काफी आसान और कुछ सेकंडों की होती है, लेकिन इसके पीछे की प्रक्रिया थोड़ी जटिल है, जिसे सिलसिलेवार ढंग से ऐसे समझा जा सकता है। दोस्तों, जैसे ही आपने कार्ड स्वाइप किया, इसके मैग्नेटिक स्ट्रिप में मौजूद डेटा को पढ़कर वो स्वाइप मशीन आपके कार्ड को और आपके खाते को पहचान जाता है, जिसके बाद एक सेंट्रल सर्वर पर डेटा को भेजा जाता है, जिसमें यह बताया जाता है कि कार्ड के जरिए कितनी राशि का भुगतान करना है। सर्वर पर आपके खाते में मौजूद रकम या लिमिट की सत्यता को चेक किया जाता है और आपके पिन को वैलिडेट किया जाता है। यह सही होने पर पलक झपकते ही भुगतान हो जाता है। यह सारा संचार अति सुरक्षित इनक्रिप्टेड होता है। दोस्तों, अगर आप भी कोई खास वीडियो देखना चाहते हैं तो उस वीडियो के टॉपिक का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं। दोस्तों, वर्तमान में भारत में कैशलेस लेन देन के लिए अति सुरक्षित पेमेंट ग्रेड इंक्रिप्शन टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाता है, जिससे कि उपयोगकर्ता और बैंक का डेटा सुरक्षित रहे। इसे खास तौर पर सरकार के National Payment Corporation of India के लिए बनाया गया है। मास्टर कार्ड और वीजा के कार्ड में भी उन्नत किस्म की इंक्रिप्शन टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाता है, जिससे प्रयोग के दौरान हैकिंग आदि के जरिए उपयोगकर्ता या व्यापारिक संस्थानों को चूना लगने की संभावना नहीं होती। दोस्तों, आप अभी क्या कर रहे हैं, हमें नीचे कमेंट कर जरूर बताएं और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा और मजेदार जानकारियों के लिए आपको हमसे जुड़ना होगा। इसके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर क्लिक कीजिए।